यह एक नेच्टरल सबजी है जिसे लगाया नहीं जाता यह खुद ही पानी के किनारे या जो ठंडी जगाएं होती है वहां होती है यह बेसिकली हीमाचिन में जंगलों में पाई जाने वाले सबजी है और यह बहुत ही हैल्वी सबजी है इसमें किसी तरह की कोई खाद का कोई श्रीषां। पानी में बहुते हैं कि यह उतीं के शॉक्त पहले नहीं होता ह। यह सबसे हमें है इसे तो मिफ सबसे पहले इससे वहान है। यह इसे अच्छे सें बाचिच फ़्धीड में डालों में रिंग से क्ते है इसमेंmmen बहुता है। तो शूक्त के पानी में अरीम अच्छे से मसल के जो रगड़ेंगे तो उसमें जो बाल से होते हैं हलके हलके ब्राउन से पिलर के उसे हमने निकालना है इस तरह से मसल के तो यह जो नेचुरल सब्जियां होती है बहुत हेल्दी होती है और जो हिमाचिल में थोड़ा थंड़ा इलाका होता है या पानी के साइट वहां पे ये सब्जी बेसिकली पाए जाती है तो चलिए सबसे पहले इसे साफ कर लेते हैं और उसके बाद इसे किस तरह से बनाते हैं अब इसे एक ब्रेश की हल्प से मैंने पानी से भाँ निकाल लिया है लग बादा कंटा हमने इसे भिगो के रखन था खुले पानी में अब मैं इस तरह से सब्सक्र leων में इसे रिंग होता है उसे हमने साफ करना है जो रेशा होता है इस अब इस नेल के नीचे अच्छी तरह से रगड़ लेंगे और बाल से रेशा बढ़ी इसली निकल जाएगा तो अब यह धोगे बिल्कुल हमने साफ करना है और अब हमने इसका जो सीरा है उसे काट लेना ये काला काला हो गया है कि इस सब्जी में बहुत जादा आयरन होता है तो इसलिए जब काटते हैं बहुत सॉफ्ट और एकदम पानी से भरी विरसीली होती है एकदम तो बहुत ही इससे थोड़ा सा सीरा निकाल देंगे जो ब्लै अच्छे से एकदम बारी करके काट लेंगे कई बार कुछ पेसे पके हुए भी होते हैं तो उससे हमें एक रेशा सा निकालना पड़ता है जैसे बेंच से हम निकालते हैं दागा लेकिन ये काफी सॉफ्ट है तो इसमें इस तरह की कोई रेशा नहीं है और बहुत ही आसानी तेल से इजिली कट रही हो देखिए कितनी अच्छी कटकी एकदम बारी तो जितनी बारी कमारे सब्जी कटे की उतना ही अच्छा हुसा तेज आएगा तो ये लिंगडू जो है कटके तयार है इसे डिफरेंट नाम से जाना रहता है हर जगा अलग नाम होता है तो कड़ाई यहां अच्छे से गरम करेंगे दुआने तक और तेल गरम हो चुका है तो मैंने इसमें डाल लिया एक चम्माज साबुत जीरा तो जीरे के हम अच्छे से बुनाई कर लेंगे जैसे जीरा गोल्डन हो जाएगा प्रॉपर फूल जाएगा तो यह है मैंने प्याज मैंने दो को तीन प्याज लंबे-लंबे स्लाइस बनाएं इसलिए सब्जी में ज्यादा डाले है कि इसका अपना थोड़ा अलग सा डिफ्रेंट साहल का सैले टेस्ट पहोती है तो इसलिए प्याज जो है उस देसको चैस्ट तर प्याज से थोड़ा मीठा बना जाएगा इसलिए मैंन और फिर हम हल्दी और मेथी दाना और धनिया पाउडर और थोड़ी से मैंने कुटी हुई लाल मिर्ची डाली है तो मसाले आप गम जाद आपने टेस्ट के इसाफ से कर सकते हैं अब मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे और लो फ्लेम पे ही मसालों को भूनना चाहिए ताकि मसाले जले ना अगर मसाला जल जाएगा तो उसका प्रॉपर टेस नहीं आपाता और अब हम जो सब्जी हमने काट के रखी है लिंगर उसे इसमें डाल लेंगे तो यह इसका ज वयक्ता नाचरल सब्जी हैं जंगलो में ही पाय जाती है इसमें कोї खेती नहीं होती है इसकी तो अब हमने इसमें डाल लिया है नमाक नमाक स्वादा नुसार और सबजी कोंचे ग esxy की हिसास से डाल शकते हैं अब हम इसे अच्छे से िक्स कर लेंगे ताकि नमक इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और अब मैं इसे ढख दूँगी तो कम से कम 10 मिनट तक हम इसे ढख देंगे और लो फ्लेम पे ही मैं इसे बनाऊंगी तो हमने इसमें किसी तरह का कोई पानी ने डालना है इस्टीम से अपने आप हो जाती है 10-15 मिनट में सिम पे अराम से ये खुख हो चुकी है बहुत अच्छे से और ये है तोरी दही तो इसे हम अच्छे से फैंट लेंगे अब मैं लगाने वाली हूँ दही इसमें दही डालने से पहले सब्जी को पहले ठंडा कर लें गैस का फ्लेम मैंने बंद कर चुकी हूँ और इसे मैंने ठंडा कर लिया है और यह है एक जमस नादाना पाउडर तो नादाने की जगा आप अमचूर पाउडर मैंगो ड्राइ मंगो पाउडर भी यूज कर सकते हैं तो इसे सब्जी का जो जायका है काफी अच्छा आता है और जो कसेला पन सा होता है वह आपको पहलोंगी और फिर हम इसे दही को पकाना है बिल्कुल ड्रेः करने आप मैंने जो फ्लेम हाई रख घूंगी किसी भी षची में जब आप दटर करें तो असके बाद उसमें दही ढ़ा है और अब दही मिक्स करने के बाद ग्या पिर से और अब मैंने रखा है हाई फ्लेम क् कर दोड़ी एक टोरी दहीं का इस्तेमाल किया है मैंने और इस दहीं को हमने बिलकुल ड्राइ करना है तो इस तरह लगभग 3-4 मिनट में ड्राइब हो जाएगा यह देखिए बिलकुल ड्राइ हो गया है हमें इसे बिलकुल सुखाना है और इसी तरह इसे हिलाते विसकी चम्मच हरी धनिया पती डाली है तो थोड़ा सा हम इसके बाद इस तरह धनिया जो अभी हम डालते हैं तो मैं अभी इसकी थोड़ी से बनाई और करूंगी इस तरह पहले डालने से धनिया का बहुत अच्छा प्लेवर आता है बहुत ही अच्छी महक आएगी जो लिंगड का आपना जो नेचरल स्मेल है वो बिल्कुल नहीं आएगी इस तरह से आप इसमें पकते हुए दो तीन चम्मच या ज्यादा भी डाल सकते हैं आप हरा धनिया काटके डाल दें और जो गानिशिंग के लिए यूज करेंगे धनिया वो मैंने अलग से रख लिया है अब इस सब एचरल चम्मच डाल लिया है गरा मसाला तो सब्जी हमारी बिल्कुल तैयार है दही आप देख सकते हैं बिल्कुल टोट़ टोटली ड्रै हो गया है और दहीं स्थरा जो रिज हम सब्जी बनाते हैं उसका टेसा बहुत अच्छा आता है तो सब्जी हमारी जो है सर्व करने के रिए तैयार है अब आप इसे दाल रोटी चपाती चावल हर चीज के साथ यह बहुत अच्छी लगती प्रांठे के साथ भी और चावल के साथ तो इसका बहुत ही अलग टेस्ट है तो अब हमने इसे हारी धनिया पत्ती से गानिश कर लि साथ में डालेंगे इसमें देशी घी अब इसका जो चावल और घी के साथ इसका कॉंबिनेशन बहुत अच्छा होता है तो आप इससरा जूरू ट्राइब करें वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो यह दे रहा दहीं और लिंगर चावल के साथ और घी डालके तो बहुत ही गजब का टेस होता है तो आप इससरा जूरू ट्राइब करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें